आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आज हम अपने क्लास सिक्स की बुक, हमारी जिस बुक का नाम क्या है, a pact with the sun, जो कि हमारी सप्लीमेंट्री बुक है, उसका हम चैप्टर नंबर टू करेंगे। हमारे चैप्टर का नाम क्या है, the friendly mongoose. Mongoose क्या होता है स्टूडेंट्स? नेवला होता है ना, नेवला उसे बोलते हैं। तो देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, a farmer, his wife and their small child lived in a village. एक किसान और उसकी बीवी और उसका एक छोटा सा और उसके छोटे सा बच्चा गांव में रहते थे। There was also a baby mongoose in the house who they believed would be their son's companion and friend in future. और उन्हीं के घर में बेबी मंगूस, मंगूस मतलब नेवले, छोटे नेवले का बच्चा रहता था। और वो उसे क्यों रखते थे? क्योंकि उन्हें, उन्हें ये लगता था, उन्हें ये विश्वास था कि वो उनके बच्चे के साथ खेले कूदेगा और उसका दोस्त बन जाएगा फ्यूचर में। One day the farmer and his wife went out leaving the child along with the mongoose. और एक दिन वो अपने बच्चे को अकेला छोड़, मंगूस के साथ अकेला छोड़कर बाहर चले जाते हैं। तो देखिए क्या होगा इस चैप्टर में, हम पढ़ेंगे क्या लिखा हुआ है हमारे चैप्टर में। Once a farmer and his wife lived in a village with their small son. They loved him very much. We must have a pet, the farmer said to his wife one day. एक बार एक फार्मर और उसकी वाइफ एक गांव में रहते थे और उनका एक छोटा सा लड़का भी था, ओके, और वो उससे बहुत प्यार करते थे, ओके। और फार्मर अपनी वाइफ से क्या बोलता है एक दिन कि उनके पास एक पेस्ट, पेट होना चाहिए, मतलब एक पालतू जानवर होना चाहिए। When our son grows up he will need a companion, क्योंकि जब उसका बेटा बड़ा हो जाएगा तो उसको किसी साथी की ज़रूरत होगी। This pet will be our son's companion, his wife like the idea. और उसके जो फार्मर है उसने क्या कहा कि वो कंपेनियन ही हम, वो जो पेट होगा वो हमारे सन का कंपेनियन बनेगा, उसका दोस्त बन जाएगा, उसका साथी बन जाएगा। और उसकी वाइफ को ये आइडिया पसंद आ जाता है। One evening the farmer brought him brought with a tiny mongoose. और एक शाम को क्या होता है कि जो फार्मर है ना वो छोटा सा मंगूस मतलब नेवला ले आता है। It's a baby mongoose, जो कि बहुत छोटा था। सेड his wife, उसकी वाइफ ने बोला कि ये तो बहुत उसका बच्चा है, ये तो एक नेवले का बच्चा है। But will soon be fully grown, he will be a friend to our son. अब वो क्या कह रहे हैं, वो क्या कह रही है उसकी वाइफ, लेकिन कोई नहीं, ये जल्दी बढ़ जाएगा और हमारे जो बच्चा है, हमारा जो बेटा है, उसका दोस्त बन जाएगा। स्टूडेंट्स आप ये फोटो देख रहे हो ना, ये उनका बेबी है और ये वो बेबी मंगूज, ये वो उसकी वाइफ और ये फार्मर। ओके, फिर आगे देखिए, आगे चैप्टर में क्या लिखा हुआ है, क्या बोला जा रहा है, चलिए। Both the baby and the mongoose grew. In five or six months the mongoose had grown to its full size. A lovely animal with two shining black eyes and bushy tail. और बेबी और मंगूस बढ़ने लगते हैं और पाँच से छः महीने में जो मंगूस होता है, जो नेवला होता है, वो पूरा बड़ा हो जाता है, पूरे फुल साइज का हो जाता है और वो बहुत सुंदर एनिमल दिख रहा है जिसकी दो शाइनी आईज हैं और पूरी बड़ी सी बुशी टेल है। फेदर्स की टेल मतलब होती है ना, वो उसकी टेल है। उसके जो बाल होते हैं उसको बुशी टेल बोला गया है students. Okay, the farmer son was still a baby in the cradle. Cradle किसे बोलते हैं स्टूडेंट्स? पालना होता है ना, वो अभी भी उसी में था। फा-, जो फार्मर का बेटा था वो अभी भी छोटा था, लेकिन जो नेवला था वो बढ़ चुका था। स्लीपिंग एंड क्राइंग ऑल्टरनेट, और वो वहीं सोता रहता था और वहीं रोता रहता था। Okay, one day the farmer's wife wanted to go to the market, और एक दिन फार्मर की वाइफ को मतलब उसे वो मार्केट जाना चाहती थी। She fed the baby and rocked him to sleep in his cradle. Okay, और फिर क्या होता है, उसे मार्केट जाना होता है तो वो बेबी को दूध पिला देती है और उसे सुला देती है उसी छोटे से पालने में। Picking up the basket she said to her husband, I am off to the bazaar. और वो बास्केट उठा, उठाती है और अपने हस्बैंड को बोल के जाती है कि मैं बाजार के लिए जा रही हूँ। The baby is sleeping, keep an eye on him frankly, I don't like to leave the child alone with the mongoose. बच्चा सो रहा था और क्या कह रही थी कि बच्चा सो रहा है और अपने आंखें उस पर रखना, ध्यान, उसका ध्यान रखना, उसे अकेला मत छोड़ना क्योंकि उसे मंगूस के साथ मैं अकेला नहीं छोड़ना चाहती। Okay, you need not be afraid said the farmer. अब वो फार्मर क्या कह रहा है, तुम टेंशन मत लो, तुम परेशान मत हो। The mongoose is a friendly animal, और जो मंगूस है, जो नेवला है, वो फ्रेंडली एनिमल है।
It's a sweet as our baby and they are the best best of friends you know और वो क्या कह रहा है कि वो बहुत स्वीट है और वो हमारे बेबी की तरह ही है और वो हमारे बेबी का, हमारे बेटे का बेस्ट फ्रेंड है। ओके तुम्हें पता है ये? The wife went away and the farmer having nothing to do in the house और जो वाइफ है वो बाज़ार के लिए चली जाती है। लेकिन अब फार्मर के पास तो कुछ भी नहीं बचा है करने को घर में। Decided to go out and take a look at his field not for away not far away फिर क्या डिसाइड करता है कि अपनी फ़ील्ड देखने जाता है, अपने खेतों को देखने जा रहा है वो, जो कि ज़्यादा दूर नहीं है। Okay he ran into some friends on the way back and didn't return for quite some time और उसे रास्ते में कुछ अपने दोस्त मिल जाते हैं और वो जल्दी वापस नहीं आ पाता है। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमें कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। ये हमारे की पॉइंट्स होते हैं कि हमें इस चैप्टर में आगे देखने को ये सब मिलेगा। तो देखिए क्या क्या the farmer's wife return home from the market carrying a heavy basket. She found the mongoose at the entrance of the house with blood of his face and paws. फिर क्या होता है कि जो फार्मर की वाइफ है वो घर वापस आ रही थी अपने हाथ में हैवी बास्केट लेकर। ओके, बास्केट क्या होती है स्टूडेंट्स? टोकरी। ओके, और वो क्या देखती है कि जो मंगूज है ना, जो वो नेवला है, वो एंट्रेंस पे ही, घर के एंट्रेंस पे ही बैठा हुआ है और उसके फेस पर पूरा ब्लड लगा हुआ है और उसके जो पाउज हैं, जो उसके पंजे हैं, उस पर भी। She jump to the conclusion that it was her son's blood and the mongoose was the guilty man. और वो एकदम से कूदती है क्योंकि उसे लगता है कि जो उसके फेस पे ब्लड लगा हुआ है वो उसके बेटे का है और ये मंगूज की वजह से ही हुआ है, मंगूज ने उसे खा लिया है। ओके, तो आगे देखिए, फिर हमारा चैप्टर स्टार्ट हो रहा है। क्या? The farmer's wife finished her shopping and came back home with a basket full of groceries. Groceries क्या होती है स्टूडेंट्स? जो हमारा घर का सामान होता है ना, उसे बोलते हैं ग्रोसरीज। और जो फार्मर की वाइफ है वो अपना सारे शॉपिंग ख़त्म कर लेती है और घर वापस आने के लिए अपनी बास्केट, मतलब उसकी बास्केट पूरी भरी हुई होती है और उसके साथ वो वापस आ रही होती है। She saw the mongoose sitting outside as if waiting for her. और वो क्या देखती है कि जो मंगूज है वो दरवाजे पर उसका बाहर ही वेट कर रहा है, बाहर ही बैठा है और वो उसका जैसे तो वेट कर रहा हूँ। On on seeing her he ran to welcome her. और उसे देखते ही वो एकदम से भागता है जैसे उसका welcome करने के लिए। एज वॉज कस्टमरी। कस्टमरी का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स कि जैसे वो हमेशा करता था। ओके, The farmer's wife took one look at the mongoose and screamed, Blood, she cried. The face and paws, paws of the mongoose were smeared with blood. Okay और जब फार्मर की वाइफ आती है और एक एक मतलब एक बार के लिए मंगूस को देखती है तो वो चिल्लाती है, खून, क्योंकि उसके फेस पर और उसके पंजों पर सारी जगह ब्लड ब्लड लगा हुआ था, सारे फेस उसका पूरा खून में लथपथ था। ओके you wicked animal अब वो उस पर चिल्ला रही है और उसे क्या कह रही है? You wicked animal यहाँ पे स्टूडेंट्स जो विक्ड है विक्ड का मतलब क्या होता है? शैतान। उसे क्या कह रही है? तुम शैतान animal you have killed my baby तुमने मेरे बच्चे को मार दिया। She screamed hysterically और वो गुस्से में उसे बोलती है, चिल्लाती है। She was blind with rage and with all her strength brought down the heavy basket full of grocery. और वो बिल्कुल डर के मारे ब्लाइंड सी हो जाती हैं और पूरी स्ट्रेंथ के साथ जो वो बास्केट लाई थी, वो ज़मीन पर रख देती हैं। Okay on the blood smeared mongoose and ran inside to the child's cradle और बास्केट रख के अंदर जाती है और अपने बच्चे के वहाँ पर देखती है, पालने के पास क्या देखती है वो देखिए। The baby was fast asleep but on the floor lay a black snake torn and bleeding फिर क्या देखती है वो? कि बच्चा तो जैसे पहले सोया था वैसे ही सोया हुआ है और फ्लोर पे एक काला सांप पड़ा है जिसके जिसके ऊपर ब्लड मतलब नेवले ने उस सांप को मारा था। देखिए यहाँ पे पिक्चर दिख रही है स्टूडेंट्स, ये सांप है, वो स्नेक है, ये वो बेबी है और ये वो लेडी है। ओके तो उस नेवले ने उस सांप को मारा था और वो उसी का ब्लड था। In a flash she realise what had happened. She ran out looking for the mongoose और एकदम से उसे पता चल जाता है कि क्या हुआ है, कि सांप आया था उसके बेबी को खाने और मंगूज ने उसको मार दिया है। Oh you saved my child, you killed the snake snake. और वो क्या कह रही है कि तुमने मेरे बच्चे को बचाया है और तुमने सांप को मार दिया। What have I done she cried touching the mongoose. और वो क्या कहती है, ये मैंने क्या कर दिया, और चिल्लाती है और मंगूस को छूती है। Who lay dead and still unaware of her sobbing, जो कि मर चुका था और उसे अभी तक ये भी नहीं पता था कि वो मर गया है और वो रोए जा रही है। Okay the farmer's wife who had acted hastily and rashly stared long at the dead mongoose. Then she heard the baby crying. Weeping her tears, she went in to feed him. और फिर फार्मर की वाइफ जिसने बिल्कुल गंदे तरीके से उससे पेश आया था और बहुत गंदा बिहेव किया था उस मंगूस के साथ, उस छोटे से पेट के साथ जिसने उसके बेबी की जान बचाई थी, वो उसे देखती रहती है उस डेड मंगूस को, क्योंकि मंगूस मर चुका था, उसे बहुत देर तक देखती रहती है और फिर वो एकदम से क्या सुनती है कि उसके बच्चा रोने लगता है और वो अपने टीयर्स को पोंछती हैं और अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं। ओके स्टूडेंट्स, इस स्टोरी में हमने क्या देखा, जो हमारा पेट एनिमल है वो कितना अच्छा होता है कि उसने उस बेबी की जान बचाई उस सांप से। ओके, तो स्टूडेंट्स यहाँ हमारा चैप्टर फिनिश होता है। Thank you so much, I hope you like it.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।